हम भूज आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Center of Mass का बहुत इंपौर्टर्ण कंसेप्ट क्या है वो सिमेत्री सिमेत्रीक continuous distribution of mass continuous distribution इसका रूल पर रहा है अभी हम लोग इसे रोड पर भी मेजर किया था रोड का सेंटर आप मास क्या होता है जो इनिफर्म मास का रोड है उस रोड का सेंटर आप मास मेजर किया था हाफ पर आए था ना एल बाई टू हाफ डिस्टेंस पर किसी भी रोड का सेंटर आप मेजर किया गया था थ्री रोड के बीच सेंटर आफ मार्स कहां होगा, ठीक है, जो आप नोट्वोक और भेल लेकर त्यारा जाईए, और फूल कंसेंटरेशन के साथ एक-एक-ष्टेप को सिखने करिए जो ओफ-लाइन जैसा, ठीक है, ओफ-लाइन जैसा फिलिंग करते विए, एक-एक-ष्टेप बहुत important concept है, बहुत बार competition में यह से कोचन पुछा जाता है, इससे related, ठीक है, यह next concept को समझेने के लिए इसका यूज़ करेंगे, और step wise, rule wise, यह बहुत सारे वीडियो से YouTube पे अबलेबल है, यह कि बच्चो difference फिल करें, क्या difference है, ठीक ना, तो मैं चला इस पिलेंट करने, आप जैसे offline में continue बैट कर पढ़ते रहते हो, वैसे ही पढ़ते रही है, ठीक है, भी ऐसा नहीं, बीच में उठ करके, जूसरा काम कर रहा है, जून कर लिए हो और जूसरा काम कर रहा है, यह नहीं करना, ठीक है बच्चो, देखिए तो क्या है, इस सिस्टम का सिंटर आप मास में जग करना है, बच्चो, देखिए, ठी रोड गिवेन है, एक रोड, एक दूसरा रोड यहाँ पर है, बच्चो, और ठोट रोड होगा यहाँ पर, उनिफॉर्म मास का है, सब का लेंध इक्वल है बच्चो, एल लेंध का है, यह भी एल लेंध का है, और यह भी एल लेंध का है, इसका सेंटर आप मास कहां पर होगा, कैसे में जग करोगे, रोड का सेंटर आप मास तो में जग किया था ना, किसी एक रोड का सेंटर आप मा मेल पॉइंट पे मेल पॉर्इंट पे सेंटर अपमास आज यहां पर सेंटर अपमास कैसे में जाओ दियो पर्सक्राइड ट्राय करो एक मिनुट टाइम है वक्रपास कि करो गुंट मर्निंग कंटीनिव के लास करते रिए बहुत इंपोर्टन करसे पढ़ रहे है सारे कुश्चन्स दिये जा रहा है इसको खुछ से सॉल्व करने का प्रैक्टिस करना है तब ही कम्टेटिव कुश्चन्स सुल्व होगे देखे जो इसे कैसे सॉल्व करो गया अब सबसे पहला काम करना है इसमें हमें सेंटर आप मास का किसकी स्पाइंट पर होगा उसे परले सेलेट करिए इस रोड का सेंटर आप मास कहां पर होगा बच्छों मिडिल में होगा मिडिल मॉइंट पर यहां से हाप डिस्टेस पर होगा ना इसके मिडिल में इसका सेंटर आप मास होगा ठेक और इस रोड का सेंटर अब मास कहां पर होगा यहां पर होगा यहां से एल बाइटू और इस रोड का सेंटर अब मास कहां पर होगा यहां पर होगा यहां से हमेशा रोड का सेंटर अब मास होता है है एक मिल पॉइंट के होता है क्या करोंगे सारे तीनों प्वांट का कोडिनेट लिखना परेगा इस तीनों ॉपाइंट का कॉच्च Conference लिखा जाए इस पॉइंट का कोडिनेट अगर आप लिखते हो तो क्या लिखोगे माल लो इधर में यह y-axis है और इसके लॉंग यहां से इधर x-axis है एक सेक्षिस और y-axis है वहाँ पर नहीं तो एक सेक्षिस को आप यहां पर ले लो बच्छा यह इसका ओरिजीन है यहां से इधर क्यों ले लो यहां पर x-axis कि इसका कोडिनेट क्या होगा वनली वाई है यहां से वाई है न सिर्फिस में एक से है क्या एक से नहीं है सिर्फ वाई एक्सिस है इसको ओर जीन माने हो यह ओर जीन है बच्छो इसका कोडिन होगा जीन जीन इसका साथ इसका कॉणेट बता हो क्या होगा यहां से Y-axis में है न यह क्या है है यह तो है तो एक्स लेकिन एक्स तो सीटेटा होगा इसका पोसेशन जीरो और य का वाई का एल भाई टू इसका को नट मिल क्या तुम्हें इसा को नट कर लिक होगे यहां से आगे भरो इससे आगे मिल होगे तो एक्स में L by 2 यहां से यहां तक क्या है बच्छो यह भाइट तो यह भी लगाई टू इस पांग का को ने ठोका बच्छो लगाई टू एन वाइट टू अबिश्पाइच पांग क्या होगा इसनों फिल वाइए यह लेकिन एक्स क्या है बच्छो एस्ट यहां से यहां तक है लाइट एक्स होगा एल और वाइव होगा एलबाय टू स्बच्छ गया है नवेश्ट कह जचट इसे आप तो कॉर्णेट मिल गए आप तो भेरी एजी हो गई X-axis Y-axis और Z-axis X-C-O-M, Y-C-O-M, Z-C-O-M मेज़ा कर लो लेकिन दोनों में क्या उनका सा एक्सिस है सिर्फ दो ही एक्सिस है, X-O-R-Y मेज़ा करना पड़ेगा Z की ज़रुरत नहीं है X-C-O-M आप क्या एक्से मेज़ा करोगे इसके X-C-O-M क्या होगा M1 X1 प्लस M2 X2 प्लस M3 X3 होगा divided by M1 प्लस M2 प्लस M3 अब इसे कैसे लिखागे मास, उनिफॉर्म मास है, सबका मास सेम होगा सेम मास लिखना होगा M X1 क्या है चो वहां से बताए, X1 यहां से क्या है 0, M into 0, प्लस M2 क्या होगा इसका इस पॉइंट का, इसका मास क्या होगा, इनिफॉर्म मास है तो M होगा M और X2 क्या है X2 की बात हो रहे हैं यह बच्चो X-axis के लोग बात करना होगा L by 2 लिखोगे न, L by 2 2 L by 2 प्लस M3 भी इनिफॉर्म मास है, तो M होगा और X3 क्या लिखोगे आप X3 में L लिखना परेगा L, 9 to L divided by M plus M plus M समझे रोड वाले कंसेप्ट को यूज़ करके आप इस सिस्टम का सेंटर आप मास में जा कर सकते यहां पर यह तजीरो plus यह क्या होगा L by 2 M by 2 plus यह क्या होगा M by 3M नेश्ट इश्टे बताओ बच्चों इसका L CM लोगे उपर होगा 3M 3M L by 2 into 1 by a small m लिखना है 1 upon 3M 3M से 3M कैंसे कितना आया L by 2 XCOM भी इसका L upon 2 आया बच्चों XCOM यहां पर यह सैसिस के लोग सेंटर अप मास होगा वो हाप पर ही होगा अब YCOM मैं जा कर लोग YCOM क्या आता है M1 Y1 Plus M2 Y2 Plus M3 Y3 दिवार्चों यहां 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 पर यह वाइबन क्या है वच्छों यह एल है इसका एल है तो टोटल लेंद लिखा हुआ है एक इस पॉइंट का कोडिनेट क्या होगा जीरो इंटु एलबाइटू होगा तो य एक्सिस तो एलबाइटू है टो एलबाइटू प्लस एम इंटू इसमें वाई है एल्बाइटू है कैसके बात वाला भी है वाई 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 वैसिस है यहापर लबाइटू देको इसमें क्या आता है बच्छों पिर यहां पर लिए ठीन कि थ्रियम तो यह मार्या बच्छों एम कैंसिल कर जो एम तीनों में से कैंसिल कर दिया है अब उपर आगया कैस्ट्री एल बाइटू अपर अपर कि थ्री एल बाइटू आजागा बच्छों वाइशी एम वाइशी एम इसकाल टू टू ट्री एल बाइटू इंटू बाइटू इसे थ्री कैंसिल अच्छों आगया एल बाइटू तो इसमें सेंटर मास नहां पर होगा विर ओहूर्गा को झाडि को डिया हिरे स्थस्वाइटू दाइगा हाफ पर यह होगा एल बाइटू और एल बाइटू यहीं होगा इस पूरे सिस्टम का सेंटर अब मास कहा होगा यहीं होगा बच्छो समझ गया है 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 ना बेस्ट रसेप्ट इचले वीडियो पॉस्ट करके से एक रिस्टेप को नोट करिये फिर मैं नेक्स्ट कोच्छन लाता हम हो ते कोच्छन क्या करा है एं नन उनिफर्म रोड है विंग लिनियर मास देंसीटी लेम्डा लेम्डा इसकाल लेम्डा नॉट एक से बच्छो वेर लेम्डा नॉट इस कॉंस्टेंट ठीक है क्या करोगे क्या करोगे बठाओ बढ़े हो ना लिनियर मास देंसीटी लिनियर मास देंसीटी लेम्डा इसको लेम्डा नॉट एक्स दिया हुआ है मतलब कि मास का भैरींशन देंसीटी के अनिसार हो रहा है गड़े जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा तेंसीटी बढ़ेग किसी रोड का एक रोड का है जो नॉन इनुफॉर्म रोड है रोड को द्रॉड को ट्रॉड कर ऑद है non uniform rod have a job we're not uniform rod I basically up character origin month on I can to say Karina where lambda not is constant and X is distance from its India nice cake indices it's distance average in an x-ray their y-axis in a little it's a road a x-ray distance from this in the car or location of central mass media can I crack already I say up element that can I call down to Anna well it element car can I yeah I say it's origin say the origin have a show हो यहां से एक्स डिस्टेंस है आगर बहू हो और फिर यहां पर dX element को cut कर दो ओ जो elementary आपने cut किया यह क्या है dX है बच्चो जो फिर इसका मास क्या होगा dm मास होगा dm ठीक है अब कैसे में जय करूगे के center of mass में जा करना है तो x कोडिनेट और y कोडिनेट य एकसी के लोग तो है नहीं तो एकसी के लोग है जो linear mass density lambda is equal to lambda not x दीया हुआ है तो mass क्या हो जाएगा लिनियर mass density जो linear mass density lambda is equal to kya होता है mass upon L होता है length होता है mass upon length होता है lambda is equal to mass upon length कहा जाता है तो इसमें आपको mass measure करना है बच्छो M is equal to lambda L लिक होगे तो lambda कितना दिया हुआ है lambda not x दिया हुआ है मताब mass का होगा इसका lambda not x lambda not x और इस लेंध को क्या लिख होगे किसका लिखना है अभी तो यह aim का लिखे हो तो सबसे पहले तो तुमने क्या किया element कट किया ना element कट किया at first सबसे पहला काम at first we cut an element dx from ind at x distance at x distance पे element कट कर लिया फिर इसका मास क्या होगा मास आफ एलिमेंट element dm है बच्चो तो dm is equal to क्याएगा lambda dx होगा जिस लेम्डा को क्या लिख रहे हो आप lambda not x into dx लिखना होगा यह इसका मास होगा ठीक है तो कि इसमें मास का भेडियस है density बढ़ने के साथ साथ इसका मास बढ़ी करेगा बढ़ेगा जिविस रोड का density बढ़ेगा तो मास भी बढ़ेगा कि इतना मिलने के बाद क्या फामुला है xcom लिखोगे xcom is equal to क्या होता है dmx dmx upon dm होगा तो चो dmx dm कितना आया है lambda not x आया है lambda not x dx divided by अपर integration का mark देजिए और यहाँ पर हो जागा बच्चों lambda not x lambda not x हो जाएगा ठीक है तो xcm इतना आया जो इसमें से जो constant हो इसे बाहर कर दो limit कब से कब तक रखोगे 0 से l तक l length है अपर 0 है यह length होगा x न भेड़ यह बच्च में और फिर यहाँ पर यह चो dx होगा न lambda not dm के जगा पर क्या लिखोगा dm है वान ली बच्चो dm is equal to lambda dx तो lambda not x dx lambda not x dx भी होगा नीचे की और भी यह होगा उपर से कॉमन ले लो तो आजाएगा बच्चो lambda not और अदर integrate करिये x dx divided by lambda not बाहर दर आजाएगा x dx कब से कब तक 0 से L तक lambda not x dx तो dm का है इसमें एक और x है ना बच्चो इसमें एक और x होगा यहाँ x square हो जाएगा और इतना रहेगा कब से कब तक 0 से L तक lambda lambda cancel x square का integration क्या होगा q upon 3 divided by इससा का लिखो गया डाइट लिएट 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 लिमिट रफ लो एक से स्क्वाइर है x cube upon 3 0 से L divided by x स्क्वाइर अपान 2 0 से L तक अब यहाँ पर क्या होगा ल क्यूब अपान 3 उपर में और निची आएगा L square by 2 यहाँ पर होगा L cube upon 3 into 2 upon L square यहाँ पर L square से यह cancel L लाजाएगा मतलब बच्चू आगया 2 L upon 3 ठीक है इतने distance पर center of mass मिलेगा मतलब कि यहाँ पर अभी center of mass इस rod का middle में नहीं मिलेगा यह मिलेगा कितने पर 2 L upon 3 पर क्योंकि यह non-uniform rod है non-uniform rod है इसमें mass का distribution density के अनिसार हो रहा है जैसे यहाँ से mass density बढ़ रहा है वैसे वैसे mass बढ़ता जा रहा है इसलिए यहाँ पर 2 L upon 3 आएगा इसलिए पर center of mass होगा ठीक है यह इसका होगा इसलिए ठीक है आईए हम लोग next concept करते हैं आप बिल्कुल off-line जैसा notebook or pen लेकर full concentration के साथ स्टेप को सीखने का हो इसकरी बच्चो बहुत important concept हो भी हम लोग पर रहे हैं 7th chapter में rotational motion को भी समझने के लिए हमें इन सारी बातों को कि नौका knowledge होना चाहिए अच्छी चला जैकि इसका center of mass कैसे मेजर करेंगे नेक्स्ट आ गया यह center of mass of semi circular ring या वायर कह सकते हो बच्चो वायर वायर बोलने से आपको clarify हो पा रहा है यह one dimensional होगा वन्डी होगा बच्चो वन्डी है ना और लेम्डा इसमें distribution of क्या क्या लिखेंगे distribution को लेम्डा लिखेंगे यह मास है यह मास होटा है तो सिमिसर्कुलर रिंग कहा जा रहा है बच्चो रिंग या वायर वान डामेंशनल है linear mass density का यूज करेंगे वहाँ surface mass density का यूज नहीं होगा ठीक ना तो linear mass density आपको पहले यह decide कर लेना है किस density में जाएगा यह linear mass density है यह surface mass density यह volume mass density है यह जो है वो linear mass density का है कि यह एक सेमिसर्कुलर रिंग बना हुआ है कि यह सेमिसर्कुलर वायर और रिंग यह कह सकते हो इसका कोई center होगा यहां से इसका क्या करना है क्या रूल पढ़ा आपने थी रूल पढ़ा था ना पहला element कट करना है जिसरा उसका mass में जार करना है इनिटरी मेथट से और तिसरा integrate कर देना है integrate करना है बच्चों तो यह 3 रूल को ही follow करना है कैसा भी system हो यह 3 रूल करना है अब स्वाल आपके पास बच्चों प्रोब्लेम आपके पास आएगे हम इसका element कैसे कट करें element कैसे कट करें तो एक बात धान दखना पहले तो कोडिने लिए आपको एक्सिस दिखाना पड़ेगा यह एक्सिस और इधर वाई एक्सिस हो गया ऐसे पहले दिखा होगे एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस इस इसका पुछू अगर मैं यह तो ओरिजीन है इसका center of mass और इसका coordinate क्या होगा जीरो जीरो होगा लेकिन एक बात है जैसे इसका center of mass y-axis के लॉन्ग रोब बात करते हुआ आप y-axis के लॉन्ग बच्चो यहाँ से शिमेट्री सरोकर रहा है इसके लॉंग इसके जिटना मास इधर होगा उत्ना ही मास इधर भी होगा इसके इस शाड़ में सेसमास होगा अंड़ तो इस लाइन पर ही कहीं भी center of mass होगा symmetric line पर होता है center of mass इस लाइन पर होगा लेकिन x में क्या होगा बच्चो एक सेक्सिस में center of mass देखते हैं क्या x-axis के लोग mass का institution होड़ा है क्या होत रहा है तो क्या होगा x-axis के लोग x-c-o-e-m और y-c-o-e-m कि एलमेंट कट करने में क्या करो गया यहां से थीटा एंगिल पर यहां से ठीटा एंगिल और इसको हम क्या करेंगे वच्चो एक element कट करेंगे इस रिंग इसे एक element कट करेंगे हम लोग यहां तो बहुत सारा जैसे यहां पर देखो यहां पर भी मास है डीम मास पार्टिक इलमेंट कर गोगा ना यहां भी कट कर सकते हो यहां भी इस चैसे यहां यहां डिफरेंट पोजिशन पे सभी जगा पे इलमेंट करकर तकते हो यहां पर इलमेंट कट के आजा सकता है तो सारे इलमेंट का हाइट तो डिस्टेंस तो डिफेंट है डिफेंट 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 का है तो आपने क्या किया कि यहां पर यहां पर ओर ध्योने को वाई हैसे के लम यहां पर जिदम के जाए है उसके रिस्पेक्ट में यहां पर इतना है। यहां जाहां से कम सबूसब्स अदो भी अगाइए सबसे कम होने ज्क्रीज चाहिए और यहां से सब्सक्राइब कर घर एस दोनों इन वीडिक का एंगिल का आपने एक एंग के लिए इसका पशले लिंठ के लिए लेंट होगा इसका रयुस्ति अजरी distributed कंभले हुग ओर के लिए यहां पर मास में जोका ना पड़ेगा धियम मास क्वाइज काती है थेखना तो सेंटर आपास वाइस यू एम और एक से परदा चल जाएगा इधार कियो होता है एलिमेंट टो कट कर लिए इसका मास में जा करना पड़ेगा डी एम मास के लिए क्या करोगे सबसे पहला काम क्या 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 वी कट आन एलिमेंट deal और एक अंगेल टीटा टीटा एंगल पे या फिर एंगल वाइच टीटा एंगल को मेंज कर लिया एलिमेंट मास आप इलिमेंट क्या होगा मास ओफिलमेंट होगा बच्चों डी एम यह सोचों यह क्या करोगा इसमें कैसा इस्टिश्टिशा लिनियर मास देंसिटी एन बाई लिनियर मास देंसिटी या इनिटी में थैट भाई लिनियर मास देंसिटी क्यालिक होगे दीयम लैंडा इसकोल टू क्या था बच्चों दीयम अपन दीयल ते बच्चों दीयम इसकोल टू क्या होगा लैंडा दीयल होगा कि मास भी मिलगे अलिमेंट का या टीमी कि मेठाट अपना लो या फिर लिनियर मास देंसिटी सिर्फेस मास डेंसिटी मौलों मास देंसिटी ऐसा और इसका रेडियस है और यह है आपका डिठीटा तो एंगिल इसको ल्टो क्या होता है कि दीठीटा इसको डील अपना लिख सकता हूं यह से लिख सकता हूं ना फिर दील इसक्राट ट्टो क्या होगा और दीजिटा वह जाएगा सब्सक्राइब कर दीयम इसक्राट टू हो जाएगा लेंडा और दील को आर डी ठीटा लिख दीजिए लेम्डा इसकोल टू क्या होता है लेम्डा इसकोल टू मास एट पर इन्थ होता है तो दीम इसकोल टू यहां पर इसकी हाइट क्या होगी इसकी डिस्टेंस के लॉग इसका डिस्टेंस क्या होगा आपको डिस्टेंस मिचाहिए ना यह जो डिस्टेंस है अगर आप यहां पर एंगिल लगते यहां पर इलिमेंट कड़करते तो एंगिल क्या होता ठीटा होता कुछ एंगिल होता यहां पर रेडियस बच्चों यहां पर कड़कर यहां पर होता तो एंगिल जीरो तो रेडिय जिरे जिरे यहां से जैसे से एंगिल आपर चेंज गरते जा रहे हो बच्छो उस तरह से एलिमेंट का भी इदिए रिडियर्ड यहां से चेंज होता जारा है। देखो एक्स कोर्डेट एक्स कोर्डेट और वाइ एकसी सोब देखो सबम यहां बश्चा या गातर वाइब यह चाल रहा है। हैूं कि आंगिल चेंज करने कर दॐ हैूं कि दूरामे चलू यह जिसे आप इसका अंगिल चेंज रहे हो भि يमाने चेंज रही हो है। प्राना है चैंज, DM मास में जा कर लिए, तो इधर का अखिरी यहां पे, जहां पे अलिमेंट कट किये हो, वहां का रेडियस क्या होगा, एलिमेंट का डिस्टेंस तो Y-C-V-M मैं चाहिए न, Y is equal to, यह जो Y है, वो क्या होगा, यहां X है, यह यह, तो Y is equal to बच्च्छों इस R का, इधर क्या होगा, R सान ठीता होगा, R सान ठीता, फिर इधर वाला क्या होगा, R कॉस्ठीता होगा, स्लजगा है, बहुत main role है इसका, आई ये इंटेग्रेट करना है इंटेग्रेट जो यहाँ पर XCOM पहले लिखते हैं XCOM XCOM is called to चों DM X लिखो गए और DM यह लिखो गए न चो DM का क्या आजा है DM is called to M by L R D theta है M by L R D theta into X क्या है X जेखो बचो और कौश theta है R कौश theta divided by इसका DM के जगा पर क्या लिखो गया इसको इंटेग्रेट कर देना है जेखो इसे भी DM is called to क्या है M by L R D theta अस यह लिखेंगा ना फिर अब पर कोई यहाँ पर बच्चो कब से कब तक लिमिट यहाँ बैरियेबल कौन है खिट्टा अंगिल भरियेबल है ना अंगिल के फॉर्म में रख रखना पड़ेगा क्या लगता है यहां से जब अपने ठीक ना इसे पाई वर चोई यहां पर क्या होगा यह जो कॉंस्टेंट है बाहर करदा M by L mass constant length constant अंदर R square हो जागा R square भी constant है बाहर कर दें फिर अंदर बचेगा सिर्फ cos theta और D theta कब से कब तक 0 से πाई तक इसमें भी M by L बाहर R बाहर होगा बच्चों और यहां पर D theta कब से कब तक 0 से पाई तक समझें तो बच्चों M by L और यह कैंसिल तो सिर्फ पर R बचेगा R और सब्सक्राइब क्या होता है इंटिगरेशन अलो सांधिटा सांधिटा होता है कब से कब तक 0 से पाई तक डिवाइब भाई यहां पर क्या होगा यहां पर ठीटिट अगा इंटिगरेशन थिट्टा अच्छों जीरो से पाई नेक्स्ट एस्टेप क्या आएगा और और साइन पाई माइनास साइन जीरो दिवाजर बाई पाई माइनास जीरो ठीक है तो नेक्स्ट में क्या होगा और साइन पाई माइनस साइन जीरो दिवाजर पाई माइनस साइन जीरो क्योंकर यहां तो लिख चुका हूं मैं वहलू लिखने की बारी है यहां पर साइन पाई का भेलू क्या लिखोगे आर और साइन पाई का भेलू बच्चो वन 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 ए टी डी डी का साइन जीरो डी का भेलू जीरो नहां पर वन हो जागा अच्छो वन माइनस जीरो डी बाई पाई पाई को सा क्या होता है इंटेगरेशन साइन का कोस डिफरेंसेशन होता है बच्चो और साइन का डिफरेंसेशन कोस और कोस का माना साइन डिफरेंसेशन होता है तो इंटेगरेशन में क्या होगा साइन होगा साइन में जो लिखे हो 0 से πई तक तो सा ज़िटा साइन πई माइनस 0 साइन 0 लिपा 0 हो जाता है ये जो 0 हो जाएगा लेकिन यहाँ पे साइन पई है पाई का फहल लोउ 1 2 पाई तो पाई यहाँ रहा है कितना आर बाई पाई एक सीवेयम कितना होगा क्या अरबाइपाई होगा कि शाइन पाई का भी जीरो होगा बच्छों अधिक शाइन पाई का भी वैलिव जीरो हो जाता है तो यानि एक सीवेयम में आ जाएगा यह जीरो ही है तो अच्छों आड़ इंटो जीरो भाई पाई यानि जीरो आजागा तो एक सीवेयम में एक सैसिस के लॉग एक सीवेयम इसका जीरो होगा X एक ऐसी स्के लोग मिस्का सेंटर आप मस नहीं घू जो केना क्यक्कि मास का वैरियेशन जो है वो स्के y treating वाई एसे की रोग ही ओ रहा है नहींने साइड लेंद ऐसे हो रहा है उनीफ़र्म मस है को ओ एक सी हो एमजीरो वोग निछो यहांड आप झाल झाल